दोस्तों, अब आप हमें अनअकैडमी पे भी फॉलो कर सकते हैं। इसके लिए आप अनअकैडमी का लर्निंग ऐप प्ले स्टोर से इंस्टॉल कर लेंगे तो आपको हमारे द्वारा दिए गए कोर्सेज के वीडियो आसानी से प्राप्त हो जाएँगे। डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया है, क्लिक करके फॉलो कर लीजिए। आप देखेंगे यहाँ पे आपको यूपी टेट सी टेट से रिलेटेड सारे कोर्सेज अवेलेबल कराए गए हैं, तो आप इन सभी को देख सकते हैं आसानी से। धन्यवाद।
हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका M S S S C notes में। और आज हम Lcm और hcf यानी कि महत्तम समापवर्तक और लघुत्तम समापवर्तक पर कुछ महत्वपूर्ण प्रश्न पर चर्चा करेंगे, ठीक है। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। हमारा पहला प्रश्न है, वह बड़ी से बड़ी संख्या ज्ञात कीजिए जिससे 1250 और 1615 को विभाजित करने पर शेष क्रमशः चार और पाँच बचता है। इसके चार ऑप्शन है तेरह, चौदह, पंद्रह और सोलह, ठीक है। आप हमारे साथ क्वेश्चंस करते चलिए और जैसे जैसे आपका आंसर आता है उसको कमेंट बॉक्स पे कमेंट करते चलिए, ठीक है। यहाँ पे आप देखते हैं कि हमको सबसे पहले क्या करना, बड़ी से बड़ी संख्या, जब ऐसा लाइन आए, कहीं भी ऐसा वर्ड आए, बड़ी से बड़ी संख्या, इसका मतलब सीधा सा है कि हमको वहाँ पे hcf निकालना है। लेकिन यहाँ पे क्वेश्चंस को अच्छे से पढ़ना है, ठीक है। तो यहाँ पे क्या दिया हुआ है, क्रमशः चार और पाँच बचता है। यहाँ पे 1250 और 1650 को विभाजित करने पर शेष क्रमशः चार और पाँच बचता है। तो क्योंकि चार और पाँच बचता है तो हम पहले ही इसको माइनस कर लेंगे। तो हम क्या करेंगे, हम बारह सौ पचास में चार माइनस कर देंगे और सोलह सौ पचास में पंद्रह माइनस कर देंगे। अब जो इसका आया है, जैसे यहाँ पे बारह सौ छियालीस आया माइनस करने पर और सोलह सौ दस आया, तो इसका हम क्या कर लेंगे, इसका हम hcf निकाल लेंगे। इसका hcf निकालने पर देखिए ये आता है, अब बारह सौ छियालीस का hcf निकाल लेंगे, hcf सबसे करते बनता है, ठीक है। उसको गुणनखंड करना है पहले, इसका बारह सौ छियालीस का गुणनखंड कर देंगे तो आएगा दो गुणे सात गुणे नवासी, और सोलह सौ दस का गुणनखंड करेंगे तो आएगा दो गुणे सात गुणे पाँच गुणे तेईस, ठीक है। तो इसमें जो भी पेयर बनता है, जो दोनों में सेम संख्या होती है, समान अंक होते हैं दोनों में, तो उनको हम पेयर बनाएँगे, जोड़ा बनाएँगे और उसको गुणे के रूप में लिख देंगे। तो hcf कितना निकल आएगा, दो गुणे सात, यानी कि चौदह hcf निकल आएगा, ठीक है। यही हमारा आंसर होगा, आंसर नंबर बी हमारा राइट आंसर होगा, ठीक है। इस तरह हमको प्रश्नों करना है और प्रश्नों को जल्दी जल्दी करते जाइए, हमारा वीडियो देखते जाइए। कहीं पर अगर नहीं समझ में आता तो आप इसको देख सकते हैं, जो प्रश्न आपसे नहीं बनते हैं, और अगर आपसे प्रश्न बन रहे हैं तो इनको जल्दी जल्दी करिए और कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिए आंसर को। नेक्स्ट प्रश्न पर चलते हैं। वह न्यूनतम संख्या जो 12, 15, 20 से विभाज्य व पूर्णतः पूर्ण पूर्ण वर्ग है, ठीक है। इसके चार ऑप्शन है आपके सामने दिए हुए हैं। तो कहीं भी ऐसा लाइन आए, कहीं पे भी न्यूनतम संख्या, कहीं पे भी न्यूनतम संख्या जैसी लाइन आए तो इसको आपको समझ जाना है न्यूनतम संख्या मतलब क्या, ठीक है। न्यूनतम संख्या मतलब Lcm, कहीं भी आए तो न्यूनतम संख्या का मतलब क्या होता है, Lcm. तो हमको क्या करना है, इसका Lcm निकालना है। तो पहले हम क्वेश्चन को समझेंगे, बारह, पंद्रह और बीस का Lcm निकालेंगे। तो यहाँ Lcm कैसे निकालते हैं, तो पहले हम बारह, पंद्रह और बीस लिख लेंगे, फिर दो से काटेंगे तो यहाँ छः आ जाएगा, पंद्रह नहीं कटता है, बीस कटता है दस, दो से काटेंगे फिर छः को तीन आ जाएगा।
दो से पंद्रह नहीं कटता तो पंद्रह ही रख देंगे, फिर दो से काटेंगे दस को तो पाँच आ जाएगा, फिर इस तरह अब क्योंकि दो से नहीं कटेगा तो हम तीन से काटेंगे, ठीक है। अब हम इसको तीन से काटेंगे तो अब तीन तीन एक कम तीन और तीन पच्चीस पंद्रह और तीन पाँच से नहीं कटता इसलिए पाँच ही रख देंगे। अब हम यहाँ पे इसको पाँच से काटेंगे तो ये पाँच और पाँच एक एक हो जाएगा। इस तरह हम Lcm, इसको हम डिवीज़न मेथड कहते हैं, ठीक है। Lcm का डिवीज़न मेथड है। इस तरह हम यहाँ पे Lcm निकाल लेंगे। Lcm आ जाएगा दो गुणे दो गुणे तीन गुणे पाँच। लेकिन ये तो Lcm निकला है, लेकिन वह न्यूनतम संख्या जो विभाज्य तो हो, न्यूनतम संख्या हमने निकाल ली, लेकिन वह पूर्ण हो, वर्ग होना आवश्यक है। पूर्ण वर्ग के लिए क्या करना पड़ेगा हमको, देखिए पूर्ण वर्ग के लिए क्या करेंगे, Lcm हमारा आ गया दो गुणे दो गुणे तीन गुणे पाँच आ गया, आ तो गया, लेकिन यहाँ पे केवल दो गुणे दो ही पूर्ण वर्ग प्रतीत होता है, तीन और पाँच अभी अधूरे हैं, पूर्ण नहीं है, इसलिए इसमें तीन और पाँच का गुणा और कर देंगे तो तीन का तीन से और पाँच का पाँच से, तो यहाँ पे दो स्क्वायर तीन स्क्वायर पाँच स्क्वायर आ गया, यानी कि अभी पूर्ण वर्ग है, ठीक है। तो इसका सीधा से यहाँ पे नौ सौ आ जाएगा, इसका यहाँ पे नौ सौ आ जाएगा और यही हमारा राइट आंसर है, ठीक है। सी नंबर हमारा राइट आंसर है। तो फ्रेंड्स जल्दी जल्दी करिए क्वेश्चंस को, क्योंकि आपके पास समय बहुत कम रहता है और हमको जल्दी जल्दी यूज़ करना है। कमेंट बॉक्स में कमेंट करिए और आपको ये वीडियो पसंद आ रहा हो तो इसे लाइक जरूर करते चलिए। और तीसरे प्रश्न पर चलते हैं। तीन बड़े ड्रमों में 36 लीटर, 45 लीटर और 72 लीटर तेल है। तीन ड्रम रखे हुए हैं, मान लीजिए एक में 36 लीटर है, एक में 45 लीटर, एक में 72 लीटर तेल रखा हुआ है। तो इसमें पूछा किस बड़े माप से सभी मात्राओं को पूर्णतः मापा जा सकता है। कहीं भी मैंने बोला था बड़ा, कहीं भी बड़ा आपको दिख जाए तो उसमें सीधा सा आपको कुछ नहीं करना है, Hcf निकाल लेना है। तो आपको क्या करेंगे, इसमें सीधे सा Hcf निकाल लेंगे। Hcf कैसे निकालेंगे, उसी तरह छत्तीस का गुणनखंड कर देंगे, पैंतालीस का गुणनखंड कर देंगे और बहत्तर का गुणनखंड, बहत्तर का गुणनखंड कर देंगे। छत्तीस का करें गुणनखंड करेंगे तो क्या आएगा, दो गुणे दो गुणे तीन गुणे तीन। पैंतालीस का आएगा तीन गुणे तीन गुणे पाँच, बहत्तर का आएगा दो गुणे दो गुणे दो गुणे तीन गुणे तीन। गुणनखंड आपसे सभी से बनता हो, जैसे बनता होगा, जैसे क्या करते छत्तीस का गुणनखंड कैसे करेंगे, दो से काटेंगे आएगा अठारह, दो से काटेंगे आएगा नौ, तीन से काटेंगे आएगा तीन और तीन से काटेंगे आएगा एक। तो इसका गुणनखंड क्या होगा, दो गुणे दो गुणे तीन गुणे तीन। इसका गुणनखंड क्या आएगा, दो गुणे गुणे दो गुणे तीन गुणे तीन। इस तरह आपको सभी गुणनखंड निकाल लेना है, ठीक है। अब तीनों का गुणनखंड निकालने के बाद क्या करते हैं हम, तीनों संख्याओं का जो इनका गुणनखंड निकाले हैं, अब इनमें कॉमन देखेंगे, समान अंक कौन कौन से हैं। तीन गुणे तीन इसमें भी कॉमन, इसमें भी तीन गुणे तीन है, इसमें भी तीन गुणे तीन है, ठीक है। तो Hcf क्या आ जाएगा हमारा, तीन गुणे तीन यानी कि नौ, नौ लीटर। तो इसका राइट आंसर क्या होगा, नौ लीटर इसका राइट आंसर होगा, डी नंबर इसका राइट आंसर होगा, ठीक है फ्रेंड्स। तो नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं।
चौथा प्रश्न है हमारा, दो संख्याओं का लघुत्तम समापवर्तक यानी कि लघुत्तम समापवर्तक यानी कि Lcm अड़तालीस है, दोनों संख्याओं का अनुपात एक अनुपात दो बटे तीन है, तो संख्याओं का योग ज्ञात कीजिए। ठीक है, योग कैसे ज्ञात करेंगे? योग देखिए इसमें जैसे चार ऑप्शन दिए हैं, साठ, चालीस, बीस और तीस। तो सबसे पहले हमको अनुपात से डरना नहीं है। लोग क्या करते हैं, हम लोग करते क्या है, अनुपात से डर जाते हैं। एक अनुपात है दो बटे तीन, इससे डरना बिल्कुल नहीं है। ठीक है, इसको कैसे सॉल्व करेंगे, इसको हम सिंप्लीफाई कर लेंगे, सरल कर लेंगे। दोनों भागों में, दोनों पक्षों में क्या कर देंगे हम, तीन का गुणा कर देंगे। एक का गुणा तीन से और दो बटे तीन का तीन से गुणा कर देंगे, तो तीन और तीन कट जाएगा और यहाँ पे यह एक अनुपात दो बटे तीन किसके बराबर हो जाएगा, तीन अनुपात दो के बराबर हो जाएगा। ठीक है, अब अनुपात में है, अभी संख्याएं तो है नहीं, तो उसको हम क्या करेंगे, संख्या के लिए हम इसको यक्स मान लेंगे, तीन एक्स और दो एक्स। अब एक सूत्र होता है, क्या सूत्र होता है, संख्याओं का गुणनफल किसके बराबर होता है, Lcm गुणे hcf. ये एक सूत्र होता है, इसको आपको याद रखना है हमेशा। ठीक है, ये प्रश्न में भी आ सकता है। अब इसको सॉल्व कैसे करेंगे, संख्याओं का गुणनफल। हमने संख्या क्या ली, तीन एक्स और दो एक्स, तीन और तीन, तीन एक्स और दो एक्स का गुणन कर देंगे। Lcm पहले से ही प्रश्न में दिया हुआ, देखिए यहाँ पे प्रश्न दिया हुआ अड़तालीस Lcm, ठीक है, और hcf एक्स ले लेंगे। ठीक है, इससे क्या होगा, अब दोनों साइड से एक्स कट जाएगा, यहाँ से एक्स कट गया, यहाँ से एक्स कट गया। अब क्या बचा, इधर क्या बचा, तीन एक्स गुणे दो, तो तीन और तो यहाँ पे हम क्या करेंगे, तीन और दो को इधर साइड ले आएंगे, तीन दूनी छः, तो यहाँ इधर गुणे में है तो इधर भाग में चला जाएगा, तो अड़तालीस बटे छः, यक्स बराबर हो जाएगा अड़तालीस बटे छः। यक्स का मान फिर कितना आ जाएगा, एक्स का मान आ जाएगा फिर आठ। ठीक है, अब एक्स अभी एक्स निकला है, इसके बाद संख्याएं निकाल लेंगे तो तीन एक्स, तीन गुणे आठ चौबीस आ जाएगा, दूसरा संख्या दो एक्स, दो गुणे आठ सोलह आ जाएगा। हमको क्या निकालना था, प्रश्न में गौर से देखिए यहाँ पे लिखा हुआ है संख्याओं का योग ज्ञात करना है, हमको महत्तम समापवर्त्य नहीं ज्ञात करना है, हमको संख्याओं का योग ज्ञात करना है। तो संख्याओं के योग के लिए हम क्या करेंगे, चौबीस और सोलह को जोड़ देंगे तो आंसर आ जाएगा चालीस। चालीस राइट आंसर होगा हमारा, बी नंबर हमारा इसका राइट आंसर होगा। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। हमारा फिफ्थ नंबर है, दो संख्याओं का लघुत्तम समापवर्त उनके महत्तम समापवर्तक से चालीस गुना है। यदि दोनों संख्याओं का गुणनफल चौदह सौ चालीस है तो उनका महत्तम समापवर्तक ज्ञात कीजिए। इसमें भी देखिए आप सबसे पहले क्या करेंगे, hcf यानी कि महत्तम समापवर्तक hcf एक्स ले लेंगे और Lcm क्या लिखा हुआ है प्रश्न में, लघुत्तम समापवर्तक उनके महत्तम समापवर्तक के चालीस गुना, यानी कि चालीस का गुणा कर देंगे उसके Lcm से, hcf से। hcf हमने एक्स ले लिया तो Lcm क्या ले लेंगे, चालीस एक्स। ठीक है, अब हमें वही सूत्र लगाना है जो हमने पिछले प्रश्न में लगाया था, संख्याओं का गुणनफल बराबर Lcm इंटू hcf। ये प्रश्न, यह क्वेश्चन, इस तरह के क्वेश्चन बहुत सारे आते हैं तो इन पे आप गौर से करिए इनको। ठीक है, अब संख्याओं का गुणनफल पहले ही प्रश्न में दिया हुआ है चौदह सौ चालीस है, चौदह सौ चालीस लिख देंगे, Lcm चालीस एक्स था और ये एक्स था। ठीक है, तो एक्स और एक्स का गुणा करेंगे तो एक्स स्क्वायर हो जाएगा यहाँ पे और चालीस यहाँ बचेगा। चालीस को हम चौदह सौ चालीस के नीचे ले आएँगे, भाग दे देंगे इसका, क्योंकि यहाँ गुणा में था तो दूसरे पक्ष में ले आएँगे तो क्या हो जाएगा, भाग में हो जाएगा। इसका हम जब भाग देंगे तो छत्तीस आएगा हमारा, एक्स स्क्वायर बराबर क्या हो जाएगा, छत्तीस। अब एक्स बराबर हो जाएगा अंडर रूट छत्तीस, और छत्तीस का वर्गमूल क्या होता है, छः होता है। तो एच सी एफ हमारा एक्स के बराबर है, इसलिए एक्स का मान छः हो जाएगा और एच सी एफ हमारा छः हो जाएगा, यानी कि महत्तम समापवर्तक हमारा क्या हो जाएगा, छः। राइट आंसर क्या होगा, डी नंबर हमारा राइट आंसर होगा। अब अगले प्रश्न पर चलते हैं। एक घड़ी एक बजे एक बार बजती है, दो बजे दो बार बजती है, तीन बजे तीन बार बजती है और इसी प्रकार बजती रहती है। तो वह एक दिन में कितने बार बजेगी? सबसे पहले इस प्रश्न को अच्छे से पढ़ते हैं। क्या है, हम लोग कई बार जल्दबाजी कर देते हैं और केवल बारह ही क्या करते हैं हम इसको सीधे एक प्लस दो प्लस तीन प्लस पाँच चार प्लस सीधे हम चौबीस तक जोड़ते हैं, लेकिन हमको ऐसा नहीं करना है, चौबीस तक बिल्कुल नहीं जोड़ना है, क्योंकि चौबीस घंटे नहीं, चौबीस घंटे जरूर होते हैं, लेकिन घड़ी में केवल बारह तक ही अंक होते हैं। ठीक है, तो इसके लिए हम क्या करेंगे, एक, एक बजे एक बार बजती है, दो बजे दो बार बजती है, तीन बजे तीन बार बजती है, इस तरह बारह बजे तक बारह बार बजेगी। लेकिन फिर से अब बारह बजे के बाद क्या आ जाएगा, बारह बजे के बाद फिर से एक बज जाएंगे, तो फिर से इसी तरह एक बजे से बारह बजे तक एक से बारह तक बजेगी। अब हमें इसके लिए ट्रिक क्या यूज़ करनी है, अब इसको जोड़ते तो रहेंगे नहीं आप, इतना लंबी संख्या इसको आप जोड़ेंगे तो बहुत टाइम लग जाएगा। इसके लिए सूत्र होता है n into n plus one by two, ये होता है प्राकृतिक संख्याओं के योग के लिए एक सूत्र होता है n into n plus one by two, जहाँ एन क्या होती है, एन यम एन एक अंतिम संख्या होती है। ठीक है, तो इस तरह दोनों में यूज़ कर देंगे, इसमें भी यूज़ करेंगे और इसमें भी यूज़ करेंगे, तो सेम हो जाएगा, ये भी सेम हो जाएगा, बारह गुणे बारह प्लस एक बटे दो और बारह गुणे बारह प्लस एक बटे दो, n into n plus one, n की जगह पे बारह रख देना हमको, कुछ नहीं करना है। दो से काटेंगे बारह को छः आएगा, इधर भी दो से काटेंगे छः आएगा, तो यहाँ छः रख देंगे, बारह प्लस एक तेरह हो जाएगा, छः गुणे तेरह, छः गुणे तेरह, अठहत्तर प्लस अठहत्तर यानी कि एक सौ छप्पन बार। इसका मतलब क्या, बी नंबर इसका राइट आंसर होगा, पूरे एक दिन में घंटी एक सौ छप्पन बार बजेगी, बी इसका राइट आंसर होगा। अब नेक्स्ट प्रश्न पर चलते हैं। एक रेजिमेंट के सिपाहियों को 10, 15, 20 पंक्तियों में खड़े होकर पूर्ण वर्ग बनाने होते हैं। कैसे बनाने हैं पूर्ण वर्ग, आपको समझना है कि रेजिमेंट के सिपाही हैं, ठीक है, और उसमें 10, 15 और 20 की पंक्ति बनानी है। ठीक है, तो न्यूनतम सिखा, यहाँ पे हमको प्रश्न क्या पूछ रहा है, सिपाहियों की न्यूनतम संख्या क्या होगी, और एक और चीज़, न्यूनतम संख्या क्या होगी और पूर्ण वर्ग भी बनाने हैं, तो कैसे करेंगे। न्यूनतम संख्या के लिए मैंने क्या बोला था, बड़ा के लिए HCF और न्यूनतम और छोटा के लिए क्या करना है, हमको Lcm निकालना है। तो न्यूनतम के लिए सबसे पहले हम Lcm निकाल लेंगे। ठीक है, Lcm आ जाएगा दो गुणे दो गुणे तीन गुणे पाँच। लेकिन पूर्ण वर्ग हेतु, पूर्ण वर्ग के लिए हम क्या करेंगे, पूर्ण वर्ग के लिए भाई केवल यही तो पूर्ण है, तीन और पाँच कहाँ पूर्ण है, इसलिए तीन का गुणा कर देंगे और पाँच का भी गुणा कर देंगे इसमें से, तो आ जाएगा हमारा नौ सौ। ठीक है, इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा, नौ सौ हमारा इसका राइट आंसर हो जाएगा।
एक रेजिमेंट के सिपाही, ठीक है, इस, इस प्रश्न का आंसर राइट आंसर होगा सी नंबर 900। अगले प्रश्न पर चलते हैं। अगले प्रश्न पर चलने से पहले हमको क्या सीखना है, हम कुछ दो महत्वपूर्ण इसमें सूत्र हैं। भिन्नों का लघुत्तम समापवर्तक, यानी कि भिन्नों का Lcm कैसे निकालेंगे। जैसे भिन्न है कोई तो भिन्न का Lcm कैसे निकालेंगे आप, भिन्न का Lcm, भिन्न के Lcm के लिए क्या करना है, अंशों का Lcm, अंशों का Lcm, ठीक है, अंश यानी कि न्यूमरेटर का Lcm और हर यानी कि डिनोमिनेटर का hcf निकालना पड़ेगा। ये सूत्र होता है Lcm बराबर न्यूमरेटर का Lcm बटे डिनोमिनेटर का hcf। और दूसरा सूत्र क्या होता है, दूसरा है भिन्नों का महत्तम समापवर्तक। वहाँ हमने क्या निकाला था, भिन्नों का लघुत्तम समापवर्तक यानी कि Lcm, यहाँ पे हम निकाल रहे हैं hcf। तो भिन्नों का महत्तम समापवर्तक के लिए क्या करना है, अंशों का महत्तम समापवर्तक यानी कि न्यूमरेटर का महत्तम समापवर्तक यानी कि न्यूमरेटर का hcf बटे डिनोमिनेटर यानी कि हरों का Lcm निकालना है हमको, ठीक है। ये दोनों सूत्र आपको याद रखने हैं। इन दोनों सूत्रों से देखिए मैं एक प्रश्न देखते हैं यहाँ पे। यहाँ एक प्रश्न है जीरो दशमलव तीन दो, दो दशमलव सात दो और बारह दशमलव आठ का महत्तम समापवर्तक ज्ञात कीजिए। इससे डरना बिल्कुल नहीं है। सबसे पहले हम इसको क्या करेंगे, सबसे पहले आप इसको भिन्न में परिवर्तित कीजिए। भिन्न में परिवर्तित करने के बाद क्या हो जाएगा, बत्तीस बटे सौ हो जाएगा, दो सौ बहत्तर बटे सौ हो जाएगा और एक सौ अट्ठाईस बटे दस हो जाएगा। अब इसका हमको महत्तम समापवर्तक निकालना है यानी कि hcf निकालना है। तो सूत्र क्या था, सूत्र ये था कि अंश का hcf निकालने के लिए क्या होता है, भिन्नों के hcf के लिए क्या होता है, अंश का hcf। तो अंश क्या है, बत्तीस है, दो सौ बहत्तर, एक सौ अट्ठाईस, तो बत्तीस, दो सौ बहत्तर, एक सौ अट्ठाईस का hcf निकाल लेना है। अब बटे में क्या करना है, बटे में हमको हर का लघुत्तम समापवर्तक निकालना है, यानी कि सौ, सौ और दस का लघुत्तम समापवर्तक। आप hcf कैसे निकालेंगे, hcf की विधि गुणन गुणनखंड विधि से यहाँ पे देखिए सॉल्व कर रखा है। बत्तीस का गुणनखंड निकालेंगे, दो गुणे दो गुणे दो गुणे दो गुणे दो, ठीक है। दो सौ बहत्तर निकालेंगे, दो गुणे दो गुणे दो गुणे दो गुणे सत्रह आएगा। एक सौ अट्ठाईस का निकालेंगे, दो गुणे दो गुणे दो गुणे दो गुणे दो गुणे दो आएगा। अब इसमें देखना क्या है, हमको समान क्या है, इसमें सेम क्या है। तो यहाँ दो चार बार आए, इसमें भी दो चार बार आए, इसमें दो चार बार, इन तीनों में सेम चार बार दो आया, यानी कि दो गुणे दो गुणे दो गुणे दो। इसका सॉल्व करेंगे तो आएगा hcf हमारा क्या आ जाएगा सोलह। तो इन तीनों का hcf कितना आ गया, इन तीनों का hcf सोलह आ गया। और ये जो नीचे दिया हुआ है सौ, सौ और दस का Lcm, कभी भी सौ, दस, हज़ार इस तरह आए तो इन तीनों, इनमें से जो सबसे बड़ा हो वही Lcm होता है। अगर उनका Lcm निकालना है उसको सॉल्व करने की कोई जरूरत नहीं है। तो इसका सीधा सीधा सौ आ जाएगा, तो सोलह बटे सौ, सोलह बटे सौ को सॉल्व करेंगे तो आ जाएगा एक दशमलव छः, ठीक है, एक दशमलव छः हमारा राइट आंसर होगा। और यहाँ पे हम प्रश्न देखते हैं तो ए नंबर हमारा राइट आंसर होगा। तो दोस्तों बस आज के लिए इतना ही। और अगर आपको ये वीडियोस पसंद आए हों तो इसे लाइक करें, इसको शेयर करें और अपने दोस्तों को भी बताएं। इसको आप एज अ चैलेंज लें, जैसे जैसे मैं सॉल्व करते जाता हूँ उससे पहले आप सॉल्व करके इसको कमेंट बॉक्स पे कमेंट कर दीजिए, ठीक है। और हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए। Thank you friends.